जय श्री राम, सभी को राम राम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज स्टार्टिंग में श्री राम बोलने का क्या ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य आपको पता है? क्योंकि आज जो पोर्टफोलियो आया ना, उनका नाम बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, उनका तो नाम ही ऐसा है। तो आज जो पोर्टफोलियो रिव्यू के लिए आया है, यह है हनुमान पलियाल जी का। तो देखिए कितना इनका अद्भुत नाम है, हनुमान जी नाम है इनका, तो इतना तो मतलब बनता है। राम जी का नाम जितनी बार ले लो कम ही कम है, ठीक है। तो इन्होंने भी एक बहाना दे दिया हमें राम जी का नाम एक्स्ट्रा लेने के लिए। तो हनुमान जी बोल रहे हैं ये पलियाल जी, सर मैं आपके रेगुलरली वीडियो देखता हूँ, आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरा पोर्टफोलियो रिव्यू करिए। और इनका और इनकी पत्नी का दोनों का पोर्टफोलियो इन्होंने साझा किया है। पहले पोर्टफोलियो देख लेते हैं। टाइम होराइजन इनका 20 साल का है, बहुत अच्छा टाइम फ्रेम आपने रखा है। यदि आपकी एज जो है उसी के अकॉर्डिंग आपने डिसाइड किया होगा, बहुत अच्छी बात है। जितना लंबा हम चलाएंगे उतना ही पावर ऑफ कंपाउंडिंग का जो बेनिफिट है हमें मिलेगा लॉन्ग टर्म में, ठीक है। निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में ये इनका पोर्टफोलियो है, इनकी पत्नी का पोर्टफोलियो बाद में आपको बताऊंगा। निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में पंद्रह सौ रुपये की S I P, H D F C small cap में भी पंद्रह सौ रुपये की S I P, quant flexi cap में दो हज़ार रुपये की एस I P. Total पाँच हज़ार रुपये का पोर्टफोलियो जो इनका है। ये तीन इनकी स्कीम है। स्कीम की यदि बात करें, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप आपको पता है कि परफॉर्मिंग टॉप स्कीम है, कोई दिक्कत नहीं, कंटिन्यू कीजिए। H D F C small cap ये भी अच्छी स्कीम है। Quant flexi cap, flexi cap में एक उभरता हुआ सितारा है, और ऐसा नहीं कि छः महीने, एक साल, दो साल, पिछले पाँच साल की परफॉर्मेंस देखो तब भी गजब है, अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहा है क्वांट फ्लेक्सी कैप। और इसके क्वांट के तो बाकी के फंड भी अभी तो अच्छे ही मतलब रिटर्न निकाल कर दे रहे हैं, सबसे ऊपर चल रहे हैं लगभग, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं कि ज़्यादातर पैसा हमने मोर देन 50% क्वांट में डाल देंगे, नहीं, अकॉर्डिंगली हमें जो है एएमसी और स्कीम वाइज भी डाइवर्सिफाई करके रखना पड़ेगा, जिससे कि रिस्क भी डाइवर्सिफाई हो जाए। तो ये इनका पोर्टफोलियो हो गया। अब इनकी पत्नी का जो पोर्टफोलियो है, क्वांट स्मॉल कैप दो हज़ार रुपये की एस I P है, मोतीलाल ओसवाल मिड कैप पंद्रह सौ रुपये की S I P, Parag Parikh flexi cap पंद्रह सौ रुपये की एस I P. देखिए इनका भी जो है पोर्टफोलियो पाँच हज़ार रुपये महीने की एस I P जा रही है। तीन स्कीम इनकी है और तीन इनकी जो पत्नी है उनके पोर्टफोलियो में है। इन्होंने डाइवर्सिफाई अच्छा किया है। क्वांट का उधर फ्लेक्सी कैप है तो इधर स्मॉल कैप है। मोतीलाल ओसवाल मिड कैप है तो पहले वाले में इनके पोर्टफोलियो में मिड कैप की स्कीम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। फ्लेक्सी कैप का क्वांट फ्लेक्सी कैप इनके स्कीम में है और वाइफ की जो पोर्टफोलियो में पराग पारेख फ्लेक्सी कैप है। वेल डाइवर्सिफाइड है, बहुत ज़्यादा मतलब रिस्की भी नहीं है और एएमसी वाइज भी मोनोपोली नहीं रखी हुई है, बिल्कुल सही स्कीम है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको कंटिन्यू कीजिए। किसी भी स्कीम में किसी प्रकार का चेंज करने की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। अब हम इसको एक पोर्टफोलियो करके भी देख सकते हैं और अलग-अलग इंडिविजुअल पोर्टफोलियो भी करके कंसीडर कर सकते हैं। जो कैलकुलेशन है वो मैं एक्यूमुलेटेड दोनों की ही एक साथ दिखाऊंगा, क्योंकि टाइम फ्रेम भी आपको 20 साल का आपने बताया है, एक जैसा ही टाइम फ्रेम। आगे पूछ रहे हैं कि प्लीज़ ये भी बताइए कि 20 साल में कितना जो है कॉर्पस बन सकता है। तो कैलकुलेशन आपकी मैं आपको दिखा देता हूँ, 20 साल में कितना लगभग यहाँ से कॉर्पस बनने की संभावनाएं हैं। तो पहले रिटर्न कंसिडर करना पड़ेगा। अब रिटर्न जब कंसिडर करते हैं, जब मैं रिटर्न शेयर करता हूं तो आप इस बात को मत देखिएगा कि किसी और बंदे का पोर्टफोलियो पंद्रह साल का था, बीस साल का था, पच्चीस साल का था, उसमें ऐसी ऐसी स्कीम थी, वहाँ पर आपने इतने रिटर्न बताए थे, यहाँ पर आप इतने रिटर्न बता रहे हो, या फिर सेम रिटर्न क्यों बता रहे हो। तो टाइम फ्रेम के हिसाब से भी रिटर्न चेंज होते हैं। यदि सेम पोर्टफोलियो होगा, एक तो चलेगा दस साल, एक पंद्रह, एक बीस साल, एक पच्चीस साल, तो तीनों कैटेगरी में पंद्रह, बीस, पच्चीस तीनों टाइम फ्रेम में अलग अलग रिटर्न मिलने की संभावनाएं लगी रहती हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए भी हम सेम रिटर्न जो है कंसीडर नहीं कर सकते हैं। तो आपका बीस साल का टाइम फ्रेम लॉन्ग टर्म ही टाइम फ्रेम है, कोई छोटा टाइम फ्रेम नहीं है यहाँ पर। तो इस पोर्टफोलियो से लोअर साइड पर बता रहा हूं मैं, साढ़े सोलह, सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट के रिटर्न कंसीडर कर लीजिए, इससे कम नहीं मिलेंगे। जितना की परफॉर्मेंस मार्केट ने पिछले पंद्रह, दस, बीस साल में दिखाई है, यदि इतनी परफॉर्मेंस दिखाई जो कि इससे ज़्यादा है, अपसाइड के पोटेंशियल देखने में नजर आ रहे हैं, जैसे कि लोग मार्केट एनालिसिस बताते हैं कि अभी तो मार्केट में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, केवल पाँच छः परसेंट लोग इंडियंस जो Investment कर रहे हैं, तो आगे तो रिटर्न और ज़्यादा मिलने की संभावनाएं बिल्कुल दिखाई दे रही हैं। बाकी नहीं मिलेंगे तो सभी को नहीं मिलेंगे, हमें थोड़ा मिलेंगे कि हम ही अकेले हैं, हम तो बहुत छोटे से हैं जो Investment कर रहे हैं, हम लोग रिटेल इन्वेस्टर्स हैं। बाकी बड़े बड़े लोग जो हैं वही देख रहे हैं मार्केट को, उनका ही पैसा ज़्यादा लगा हुआ है और कमाई भी वही ज़्यादा कर रहे हैं। लेकिन हम भी कोशिश करनी चाहिए ना हमें भी, तो हमने ये इनिशिएशन ले लिया है, ये बहुत अच्छी बात है। बाकी ऊपर वाले के हाथ में छोड़ दो, जो अपना है वो करते रहेंगे। डाइवर्सिफाई करके भी रखना जरूरी है, ये नहीं कि सारा पैसा स्टॉक्स में या फिर म्यूचुअल फंड में डाल दें। हमें प्रॉपर्टी लेनी है, कहीं पर प्लॉट लेना है, थोड़ा बहुत गोल्ड में, डिजिटल गोल्ड में, सोवरन गोल्ड बॉन्ड में, या फिर एफडी में रखना है, इमरजेंसी फंड रखना है, वो भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिससे कि यदि फ्यूचर में, नियर फ्यूचर में कोई इमरजेंसी रिक्वायरमेंट पड़ जाए, कहाँ जाओगे? गलत समय में मार्केट से पैसा निकाल नहीं सकते, दूसरे किसी से मांगने जाओगे तो भाई गड़बड़ है, मिला नहीं मिला टाइम पर कैसे होगा। तो वो हमें पहले से प्लान करके रखना है, जिससे कि कोई हम पर उंगली भी ना खड़ी करे। पड़ोसी जो या मित्र रिश्तेदार जो म्यूचुअल फंड में खुद तो Investment करते नहीं है और उनको यदि पता लग गया, गलती से आपने बता दिया, ऐसे लोगों को नहीं बताना ना जो इसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो मजाक उड़ाएंगे बेकार समय में, जब मार्केट गिरेगा तब भी उड़ाएंगे। तो बताना नहीं है ऐसे लोगों को, मार्केट गिर रहा है कोई दिक्कत नहीं, टेंशन नहीं लेनी है, हमें अपना Investment कंटिन्यू रखना है, बस ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। तो साढ़े सोलह परसेंट के रिटर्न लोअर साइड पर कंसिडर कर रहा हूं, इससे ज़्यादा ही मिलेंगे मुझे ऐसी उम्मीद है, वो मिलेंगे तो उसको हम बोनस कंसिडर करेंगे, और साढ़े सोलह की जगह थोड़े बहुत कम भी मिलेंगे तो वो भी we are happy with that. Even long term में यदि पंद्रह परसेंट में मिल जाए ना, बहुत अच्छे रिटर्न है, कम रिटर्न वो नहीं है, ठीक है। तो आपकी दस हज़ार रुपये महीने की दोनों लोगों की मिलाकर मतलब हस्बैंड वाइफ की एस I P जा रही है, साढ़े सोलह परसेंट के रिटर्न यदि मिलते हैं और दस हज़ार रुपये महीने के एस I P के हिसाब से अगले बीस साल में आप जमा कर लोगे चौबीस लाख रुपए, ठीक है। इस पर आपको जो ग्रोथ मिल जाएगी लगभग एक करोड़ चौंसठ लाख रुपए मिल जाएगी, एक करोड़ चौंसठ पैंसठ लाख रुपए। तो आपका फाइनल कॉर्पस एक करोड़ अट्ठासी लाख रुपए बनता हुआ दिखाई दे रहा है, मोटा मोटा एक करोड़ नब्बे लाख रुपए। अब यदि आधा परसेंट भी और बढ़ गए, सत्रह परसेंट, साढ़े सत्रह भी मिल सकते हैं, अट्ठारह भी हो सकते हैं मैक्सिमम साइड पर, या उससे भी, मतलब प्रिडिक्शन कोई एक्यूरेट नहीं कर सकता। आप मानकर चलो प्रिडिक्शन एक्यूरेट, मैं तो ऐसी प्रिडिक्शन, ऐसे कैलकुलेशन शेयर करने की कोशिश करता हूं कि फ्यूचर में मैं रहूं ना रहें, लेकिन हमारा कॉन्टैक्ट रहे ना रहे, आप जब अपना, यदि आपको याद रहा, जब 10-15 साल बाद अपने पोर्टफोलियो को आप एनालाइज करोगे तो आपको लगे कि हाँ हिमाचल भाई से हमने पोर्टफोलियो रिव्यू कराया था, यार रिटर्न तो ठीक ठाक मिल रहे हैं, मतलब उतने ज़्यादा भी नहीं है तो कम साइड पर भी नहीं है। और मैं तो यही चाहूँगा कि ज़्यादा ही मिले, कि हिमाचल भाई ने तो साढ़े सोलह बताया था, अट्ठारह मिल रहा है, साढ़े सत्रह मिल रहा है, उन्नीस मिल रहा है, तब और ज़्यादा खुशी होगी। और मैं पहले ही आपके एक्सपेक्टेशंस नहीं जी हाँ तो उन्नीस परसेंट मिलेगा, बीस परसेंट मिलेगा, बाद में मिल रहा है आपको सोलह परसेंट सत्रह परसेंट के रिटर्न, तब वो अच्छी बात नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कम कर कर ही इसको कंसीडर करता हूँ और आपको भी ऐसा ही मानकर चलना चाहिए, ठीक है। तो चौबीस लाख गए, एक चौंसठ आपको रिटर्न मिला इस पर, एक करोड़ अठासी नब्बे लाख रुपए लगभग, मोटा मोटा राउंड फिगर दो करोड़ के आसपास इस पोर्टफोलियो से आपको बन सकते हैं अगले बीस साल के अंदर, जो कि अच्छा खासा अमाउंट है। अब कुछ लोग आपसे ये भी बोल सकते हैं अरे बीस साल बाद इस दो करोड़ की वैल्यू कितनी रहेगी, तो उन लोगों से पहले ये पूछने की ज़रूरत है कि क्या आपके पास कोई ऐसा आइडिया है। वैसे पूछिएगा मत, क्योंकि उनके पास कोई ऐसा आइडिया तो होगा नहीं, वो केवल आपको निगेटिव, मतलब एक निगेटिविटी आपके माइंड में भरने के लिए कुछ और अनाप शनाप की बातें कर सकते हैं दो चार, जहाँ से उन्होंने कुछ पढ़ ली होंगी इस तरह की बातें। क्योंकि कुछ लोग, मैक्सिमम लोग, मोर देन नाइन्टी परसेंट लोग जो इंडिया में हैं वो क्या कर रहे हैं, वो लाइबिलिटीज़ को एक्यूमुलेट कर रहे हैं, बस कमा लिया खा लिया ख़त्म कहानी। saving करेंगे, फ्यूचर के लिए Investment करेंगे, उनको इस सब चीज़ें से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आज है कल को नहीं है दुनिया, क्या होगा क्या करेंगे बचा के खा के। तो यदि उस चीज़ को वो फॉलो करते हैं तो ऐसे लोगों के साथ ये डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी हाँ ऐसा है, सारी चीज़ें बैलेंस रहनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा हमें अपने कॉम्प्रोमाइज़ करने चाहिए, हमें खाना पीना भी ठीक ठाक चाहिए, थोड़ा बहुत अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए, जो चीज़ें हमारे लिए नेसेसिटीज़ हैं उनको भी एक्यूमुलेट करना चाहिए, उनका उपयोग भी करना चाहिए। जैसे गर्मी का मौसम है, गर्मी लग रही है, घर में बच्चे हैं, हम भी हैं, तो कंफर्टेबली रात को नींद आ जाए तो उसके लिए एसी यदि आप अफोर्ड कर सकते हो तो वो भी ज़रूरी है। ज़रूरत नहीं कि घर में सारे कमरे हैं सब में एसी हो, एक कमरे में तो हो एटलीस्ट। यदि आपका कूलर से काम चल जाए तो कूलर ज़रूरी है। मतलब ये जनरल कॉन्सेप्ट है जो बहुत प्रैक्टिकल बातें हैं, इन सब चीज़ों पर सोचने की ज़रूरत है। तो उम्मीद करता हूँ कि हनुमान जी आपका पोर्टफोलियो, पलियाल जी कहना ठीक है, हनुमान जी का नाम ऐसे लेते हुए अच्छा नहीं लगता है कि हनुमान जी हनुमान जी बोलना, ठीक है। तो पलियाल जी आपका पोर्टफोलियो ठीक है, सारी चीज़ें मुझे ठीक लगी, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मुझे लगा कि हाँ ठीक है, इतना कॉर्पस इस पोर्टफोलियो से बन सकता है। बाकी आपका भी अभी कोई आगे क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मेल कर सकते हो। मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।